बोध क्या है, अबोध कौन है और आत्मबोध कब प्राप्त होता है। भाषा की मजबूरी ये है कि उससे वो सब भी कहना पड़ जाता है जो कहा नहीं जा सकता और जिसे कहने की चेष्टा भी नहीं करनी चाहिए। उसमें खूबसूरती तो है पर खतरा भी उतना ही गहरा है। खूबसूरती इसलिए है क्योंकि आदमी के मन से निकली भाषा ने ये स्वीकार तो किया कि आदमी के मन से आगे कुछ है, और खतरा ये है कि आदमी के मन से यदि भाषा निकली है, यदि शब्द निकला है, तो वो कभी भी ये मानने को उत्सुक हो सकता है कि बात मन की ही तो है, मन से आगे की नहीं। समझिएगा, दो शब्द हैं, ज्ञान और बोध, दोनों का अंतर देखना है। ज्ञान की बात नहीं की जा सकती बिना उसको देखे जिसे ज्ञान चाहिए। जो ज्ञान का संग्रह करता है, कौन है वो, किसे ज्ञान चाहिए, क्यों कर ज्ञान चाहिए, और ज्ञान संग्रहित होने से उसे फ़ायदा क्या होता है। देखिए, हम कोई दूर दराज की किसी और दुनिया की बात नहीं कर रहे हैं, हम हमारे आपके दैनिक जीवन की बात कर रहे हैं। इसमें कोई ऐसी बात नहीं है जो किसी विशिष्ट उपलब्धि से आती हो। जो मैं कह रहा हूँ वो आपको भी पता है, बस इस मौके पर उसे कहने का दायित्व तो मेरा है, इसलिए कह रहा हूँ। मैं आपसे कुछ ऐसा नहीं कह रहा हूँ जो नया है और इस कारण सिर्फ मैं कह सकता हूँ। एक एक बात जो मैं कह रहा हूँ वो आप जानते हैं। तो किसे ज्ञान चाहिए और क्यों ज्ञान चाहिए? ज्ञान माने जानना। कौन जानना चाहता है?
लोग जानना चाहते हैं।
हम ही हैं जो जानना चाहते हैं। और हम क्यों और कब जानना चाहते हैं?
मन में कोई सवाल उठता है, उसका जवाब ढूंढने के लिए।
जिज्ञासा।
कोई जिज्ञासा उठती है। जिज्ञासा उठने का अर्थ दो तरफा होता है। पहला तो ये कि मुझे नहीं पता है, ये बौद्धिक तल हुआ जिज्ञासा का, मुझे नहीं पता है। और इस बौद्धिक तल से नीचे जिज्ञासा का एक अस्तित्वगत तल होता है। वो कहता है चूंकि मुझे नहीं पता है इसीलिए मैं अधूरा रह गया। बौद्धिक तल पर जो बात है वो तथ्यगत है, वो ठीक है। आपको ज्ञान नहीं है, आपको इस वक्त उदाहरण के लिए ज्ञान नहीं है कि उस पर्दे के पीछे क्या है, ठीक। और करोड़ों खरबों अन्य बातें हैं जिनका आपको ज्ञान नहीं है, ठीक है, ये तथ्य हुआ। इसके नीचे एक और तल है जिस पर जिज्ञासा कहती है कि नहीं पता, इस कारण कुछ खोट रह गई, कोई कमी रह गई। इस एहसास से जिज्ञासा में त्वरा आती है, जिज्ञासा को ऊर्जा, गति मिलती है। जानो, जल्दी जानो। इस भावना से जिज्ञासा अब सिर्फ जिज्ञासा नहीं, खौफ बन जाती है। नहीं जाना तो कुछ छूट जाएगा, और साथ ही साथ यदि जान लिया तो कुछ उपलब्धि हो जाएगी, कुछ बढ़ जाएगा। देखा नहीं है ज्ञान को हम कितना महत्व देते हैं। जान लूंगा तो कहीं पहुंच जाऊंगा। नहीं जानता, यहां तक ठीक था, यहां तक बात तथ्यपरक थी, पर उसके नीचे जो एक तल और है वो है जिज्ञासा का इंजन। वहां बैठा है ईंधन, वहां से आती है जिज्ञासा में ऊर्जा, शक्ति। समझ रहे हैं बात को? नहीं है यहां तक बात ठीक है, तुम जैसे हो ये प्रकट होना, ये भासित होना ठीक है कि तुम्हारे पास कुछ नहीं है, चाहे ज्ञान हो चाहे कोई और सामग्री हो, पर उसके पीछे एक भावना और भी रहती है कि नहीं है तो कुछ छूट गया, कोई कमी रह गई, कुछ ओछापन रह गया, कुछ हीनता रह गई।
छूट जाए।
ये ज्ञान का संसार है, ये ज्ञान की पूरी प्रक्रिया है। ज्ञान का अर्थ ही है कुछ पा लेना और मन में उसका संग्रह कर लेना। ज्ञान को एक चीज मानिए। क्या मानिए? चीज, वस्तु। जैसे आप दूसरी चीज़ों को ले लेके घर में रखते हो और उनको घर में रखने के कारण प्रसन्नता का अनुभव करते हो, संतुष्टि सी लगती है, ठीक उसी तरह ज्ञान है एक चीज़ जो आपने ली और मन के गोदाम में ले जा कर के रख दी। उसको हम गोदाम भले ही कह रहे हैं, पर वो भी उतना ही सुसज्जित कमरा है जैसे कि हमारे घरों में होते हैं। आपका अतिथि गृह होता है, उसको आप कितना सजा के रखते हो ना घर में। समझ लीजिए मन भी एक घर है, बल्कि कहिए कि मन ही घर है, और वहां पर भी आप सजाते हो। बाहर भी जो चीज़ें दिखाई पड़ती हैं मन के लिए वो अंततः ज्ञान ही है। चीज़ें भी आप इसीलिए ला रहे हो ताकि वो ज्ञान में परिणित हो सकें। कुछ हो आपके घर में जिसका आपको ज्ञान ना हो तो उसके होने से आपको कोई लाभ होगा? वस्तु को भी अंततः विचार ही बनना है। विचार ही है जो आपको तथाकथित संतुष्टि देता है। वस्तु का होना भर आपको संतुष्टि नहीं दे पाएगा। वस्तु आपके बगल में रखी हो और आप सो रहे हो बेहोश, तो क्या आपको कोई संतुष्टि मिलती है? संतुष्टि तब मिलती है जब आप उस वस्तु का विचार करें। आप जग भी रहे हो, वो वस्तु आपकी आंखों के सामने भी हो, लेकिन कुछ और है जो आपके जहन पर छाया हुआ है, आप उस चीज़ के बारे में ख्याल ही नहीं कर पा रहे, तो आपको क्या उस वस्तु से कोई लाभ मिलेगा? नहीं मिलेगा। वस्तु को भी विचार ही बनना है। असंतुष्टि भी विचार है और संतुष्टि भी विचार है। ये ज्ञान का खेल है, ये ज्ञान का खेल है। ज्ञान का मतलब ही यही है, मैं नहीं जानता और न जानने से कुछ क्षुद्रता रह गई, न जानने के कारण जीवन में कुछ कमी रह गई। बोध क्या है? बोध वो स्थिति है, कोई और बेहतर शब्द नहीं है भाषा में, इसीलिए स्थिति कहना पड़ रहा है। बोध वो स्थिति है जिसमें आपको ये तो पता है कि आप नहीं जानते या कि आपके पास नहीं है, पर उसके कारण आपके होने पर, आपकी सत्ता पर कोई असर नहीं पड़ रहा है। दूसरे शब्दों में बोध वो स्थिति है जिसमें आप जानते हैं कि आप जानते हैं, पर उस जानने से आपकी सत्ता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है। आपको पता है आप नहीं जानते, आप जैसे हैं वैसे हैं। आपको पता है आप जानते हैं, आप जैसे हैं वैसे हैं। आपको पता है आपके पास नहीं है, आप जैसे हैं वैसे हैं। आपको पता है आपके पास है, आप जैसे हैं वैसे हैं। आपको ये तक एहसास हो गया है कि बहुत कुछ है जो आपको ये भी नहीं पता कि आपको नहीं पता। बहुत कुछ है जो आप जानते भी नहीं कि हासिल किया जा सकता है, और ये सब जानने के बाद भी आप जैसे हैं वैसे हैं। बोध का अर्थ है ज्ञान ज्ञान की जगह रहे, ज्ञान आपके मर्म को मलिन न कर पाए। ज्ञान समझ गए थे ना क्या है? ज्ञान का अर्थ है अपने से बाहर का संसार, चाहे फिर वो वस्तु हो या विचार, यही ज्ञान है। ज्ञान का अर्थ है मैं हूं, संसार है, संसार है, उसमें से कुछ पाया जा सकता है, उसमें कुछ गंवाया जा सकता है। विचार है, विचार ये एहसास करा सकता है कि कुछ पता है, विचार ये भी एहसास करा सकता है कि कुछ नहीं पता है। बोध का अर्थ है वस्तु, विचार, संसार, ये सब अपनी अपनी जगह हैं, अपना खेल खेल रहे हैं, हम इनसे अस्पर्शित हैं। ये बोध है। ख्याल रखिएगा, बोध उस वाक्य का नाम नहीं है जो अभी मैंने कहा। बोध कोई भावना नहीं है, बोध कोई विचार नहीं है। बोध का इतना ही अर्थ है कि सब पता होते हुए भी और सब ना पता होते हुए भी हम जैसे हैं वैसे हैं। हमारी हस्ती न विचार पर आधारित है, न वस्तुओं पर आश्रित है। इसका अर्थ ये बिल्कुल भी नहीं है कि विचार से मेरा कोई लेना देना नहीं। इसका अर्थ ये भी नहीं है कि वस्तुओं का परित्याग करना है।
सोच रहे हैं, सोचना हमेशा उद्देश्यपूर्ण होता है। सोच रहे हैं, सोचना जिस सीमित उद्देश्य के लिए था, सोच वो सीमित उद्देश्य हासिल कर लेगी और कभी-कभी नहीं भी कर पाएगी। हासिल करे चाहे न करे, हम जैसे हैं वैसे हैं। बाहर चल रहा है एक अद्भुत प्रपंच और आप उसमें कुछ हासिल करने के लिए प्रयासरत हैं। कभी-कभी हासिल कर लेंगे, अक्सर हासिल नहीं भी कर पाएंगे। हासिल करें या ना करें, आप जैसे हैं वैसे हैं। बोध का अर्थ है विचार की सीमा को जान लेना, विचार को उद्दंड उच्छृंखल न होने देना। विचार को पूरा हक है मन की सीमा में, विचार की सीमा में दौड़ धूप करने का, कूद लगाने का, पर विचार को ये दुस्साहस न करने देना कि वो वहां जाकर के आसीत हो जाए जहां वो जा ही नहीं सकता, ये बोध है। बोध का अर्थ ज्ञान की समाप्ति नहीं है। बोध का अर्थ है कि जैसे तुम्हें हजार चीज़ों का ज्ञान है, वैसे ही ये भी ज्ञान रहे कि ज्ञान सीमित है। ज्ञान को सीमित जान लेना बोध है। बोध कोई विशिष्ट ज्ञान नहीं। कभी आप कह ना पाओगे कि आपको किसी बात का बोध है। बात का बोध है तो फिर तो ज्ञान हो गया। ज्ञान का हमेशा एक विषय होता है, बोध का कोई विषय नहीं होता। बोध तो स्वयं को देखता है, ज्ञान सदा संसार को देखता है। ज्ञान को विषय मिल जाएगा, बोध को विषय कहाँ से आएगा? आत्मज्ञान हो सकता है, आत्मबोध जैसा कुछ होता नहीं। आत्मबोध का अर्थ इतना ही है कि आत्मज्ञान अब नमित हो गया है। आत्मज्ञान उस तक पहुंचने की, उस पर हाथ रखने की कोशिश नहीं कर रहा जिस तक न पहुंचा जा सकता है, न जिसको स्पर्श किया जा सकता है। आत्मज्ञान अपने आप में बड़ी बात है। आत्मज्ञान में जिस आत्म की बात हो रही है वो अहंता है।
आत्मज्ञान का अर्थ है देखना कि अहंकार किन किन रूपों में रोज हमारे सामने आता है, कैसे हमारी गतिविधियां संचालित करता है, मैं क्या करता हूँ, मैं क्यों करता हूँ, मैं कैसे करता हूँ। और ये कोई ठहर करके किसी विशेष समय किसी विशेष कक्ष में की जाने वाली गतिविधि नहीं है। आत्मज्ञान में आपको गतिविधि देखनी है। गतिविधि को तो तभी देख पाओगे ना जब गति हो। ठहर करके देखने लग गए तो गति कहाँ से देखोगे? दौड़ते हुए हिरण को यदि देखना है तो हिरण को रोक करके थोड़े ही देखोगे। जीवन प्रवाह है, जीवन गतिमान है। जीवन को यदि देखना है तो प्रवाह को ही देखना पड़ेगा ना, प्रवाह को रोक करके कैसे देखोगे? नदी को देखना चाहते हो तो बांध जाओगे क्या? तो इसीलिए आत्मज्ञान के लिए सहज बहते जीवन को बिना किसी व्यवधान के देखना होता है। तुमने उसके लिए अगर एक अलग समय निकाला, उसको एक अलग क्रिया का ही नाम दे दिया, तो अनर्थ कर दिया। सुबह से शाम तक प्रतिक्षण अवसर है आत्मज्ञान का, और आत्मज्ञान हो ही रहा है क्योंकि अनुभव हो रहा है। अनुभव ही तो आत्मज्ञान है। जो अनुभव हो रहे हैं उनके प्रति ईमानदार रहना, जागरूक रहना और झूठ न बोलना, अपने आप को इस छल में न रखना कि अनुभव हुआ नहीं या कि हो गया तो उसका दमन कर दिया, यही आत्मज्ञान है। आत्मज्ञान कुछ विशेष नहीं, आत्मज्ञान हो ही रहा है, निरंतर हो रहा है, बस उसको स्वीकार कर लो, उसको जानते रहो। आत्मज्ञान जब भी होगा अपने साथ एक कमी के एहसास का खतरा लेकर के आएगा। सुबह देखोगे अपने आप को कि उठना था 6 बजे, उठे 7 बजे, अच्छा नहीं लगेगा। फिर देखोगे कि 8 बजे नाश्ता करना था, जैसा नाश्ता चाहते थे वैसा मिला नहीं, अच्छा नहीं लगेगा। फिर देखोगे कि नाश्ते में कुछ विशेष सुस्वादु मिल गया तो मन बिल्कुल खुश हो गया।
पाओगे बहुत अच्छा लग गया। आत्मज्ञान जहां भी कहीं होगा वहां पे ये कमी का और बढ़त का एहसास लगातार बना रहेगा। दिन भर में अपनी चेष्टाओं को जब भी देखोगे तो यही तो देखोगे ना कि एहसास हुआ कि कुछ नहीं है तो उसके पीछे भागे। चेष्टा का और अर्थ क्या होता है? और इसके विपरीत ये भी देखोगे कि कुछ जब पा लिया तो कैसे फूले फूले फिरे। आत्मज्ञान हमेशा अपने साथ ये एहसास लेकर के जरूर आएगा। ज्ञान को होने देना बिना इस एहसास के, ये आत्मबोध है। समझ में आ रही है बात? घटनाएं घट रही हैं पर घटनाएं मात्र घटनाएं हैं, ये आत्मबोध है। विचार विचार की सीमा में है, यही आत्मबोध है। फिर दोहरा रहा हूं, आत्मबोध को मत समझ लेना कि जैसे तुमने कुछ खास जान लिया है। इस तरह की बातें मत कहने लग जाना कि फलाने व्यक्ति को आत्मबोध हो गया है। आत्मबोध माने कुछ होता ही नहीं। आत्मबोध का अर्थ इतना ही होता है कि जो कुछ हो रहा था वो अब नहीं होता। पहले बहुत कुछ होता था, पहले लगता था कि कुछ छिन गया तो जान चली गई, अब ऐसा लगता नहीं, ये आत्मबोध है। पहले कमरा खूब भरा हुआ था, बड़ी गंदगी थी, अब गंदगी है नहीं, ये आत्मबोध है। पहले कमरा था क्योंकि दीवालें थीं, अब दीवालें हैं नहीं, खुला आकाश है, ये आत्मबोध है। आत्मबोध कुछ विधायक नहीं, कुछ विशिष्ट नहीं, तयशुदा तरीके से, एफर्मेटिव तरीके से उसके बारे में कुछ कहना नादानी होगी। हाँ, आत्मज्ञान जरूर होता है, बिल्कुल। देखो, आत्मज्ञान होता है और उसको शब्दों में बयान भी किया जा सकता है, करना चाहिए। तुम किसी को बता सकते हो कि अभी अभी तुमने क्या देखा। तो आत्मबोध क्या हुआ? जितनी ईमानदारी से बता रहे हो वो आत्मबोध है, क्या बता रहे हो वो आत्मज्ञान है। पर जितनी निर्भीकता से, जितनी स्पष्टता से और जितनी ईमानदारी से बता रहे हो वो आत्मबोध है। समझ में आ रही है बात? ज्ञान का विषय होता है, ईमानदारी का थोड़ा ही कोई विषय होता है। ईमानदारी तो बस अपनी बात होती है हृदय की, वो किसी से संबंधित थोड़े ही होती है कि उसका कोई विषय होगा।
जानिए, देखिए, संसारी हैं हम, जीव हैं हम, पर जो भी जान रहे हैं, देख रहे हैं, जो भी एहसास हो रहे हैं, उनको एहसासों के ही तल पर रखिए, उनको आत्मा तक मत उठा दीजिए। अब मज़ेदार बात यह है कि आत्मा तक आप उठा वैसे भी नहीं सकते हैं, क्योंकि ये दो तल ज़मीन और आसमान है, इनको आप मिला वैसे भी नहीं सकते हैं। पर आप कल्पना करेंगे कि आपने मिला दिया है। आप कल्पना करेंगे कि आपने कुछ पैसे हासिल कर लिए हैं तो आप में कुछ बढ़ोतरी हो गई है। ये कल्पना ही आदमी का दुख है। और जो ये कल्पना कर रहा है कि कुछ पैसे हासिल कर लेने से उसमें बढ़ोतरी हो गई है, निश्चित ही वो ये कल्पना भी करेगा कि कुछ गंवा देने से उसमें कुछ हीनता आ गई है। यही आदमी का दुख है। दो तीन बातें हमने कही, उन्हें समझ लें। पहली बात, ज्ञान में हमेशा द्वैत होता है, ज्ञान में आप और संसार है। दूसरी बात, ज्ञान हमारे लिए मात्र तथ्य नहीं होता, ज्ञान हमारे लिए हमारी हस्ती पर एक निर्णय होता है। कुछ है आपके पास तो आप बढ़ा हुआ अनुभव करते हैं। जमीन है मेरे पास, प्रतिष्ठा है मेरे पास, मेरे गले में मोटा हार है सोने का, आपको ऐसा लगता है ज्यों आप ही कीमती हो गए हो। हार नहीं कीमती है, आपको यूं लगता है ज्यों आपकी ही कीमत में इजाफा हो गया हो। ज्ञान अपने साथ ही खतरा लेकर के आता है। बोध का अर्थ है ज्ञान रहे, ज्ञान के साथ जुड़ी हुई ये भावना न रहे। बोध का अर्थ है आप स्वयं में रहें। इसीलिए आपको शास्त्र सिखा गए हैं, बोधो अहम, तुम बोध मात्र हो। बोध का अर्थ ये नहीं है कि तुम कहो मैं आत्मा हूं या ये हूं या वो हूं। बोध का अर्थ कुछ भी नहीं है। कोई भी वाक्य बोध की प्रस्तुति नहीं कर पाएगा। जो भी कहोगे वो ज्ञान के ही क्षेत्र में आएगा। बस इतना जान लेना कि ज्ञान ज्ञान है, ज्ञान का तिरस्कार नहीं करना है, ज्ञान को छोड़ भी नहीं देना है, संसार से भाग भी नहीं जाना है। संसार का खेल है, चल रहा है। बस ये मत मानना कि संसार इतना बड़ा है कि वो तुम में कुछ झोड़ घटा सकता है। संसार जो है सो है, तुम संसार से ज्यादा बड़े हो। यहां कोई घटना घट जाए, यहां कोई वस्तु हासिल हो जाए, तुम्हें ऊंचे से ऊंचा विचार मिल जाए, तुम्हारी अनंतता में वो कुछ जोड़ नहीं पाएगा। तुम्हें बड़े से बड़ा नुकसान हो जाए, तुम्हारी स्मृति विलुप्त हो जाए, तुम भूलने लग जाओ, तुमने जो कुछ अर्जित किया था किताबों से उसका लोप होने लग जाए, तब भी तुम्हारी विशालता में कोई कमी नहीं आ जाएगी। इस सहज विश्वास में जीना ही बोधयुक्त जीवन है। जो बोध में जीता है, ज्ञान उसका ना कुछ बना पाता है ना बिगाड़ पाता है। वो ज्ञान का मालिक होता है, ज्ञान उसका मालिक नहीं हो जाता। अब आप ज्ञान को इस्तेमाल करोगे अपने रोजमर्रा के जीवन के लिए। अब ज्ञान आपका इस्तेमाल नहीं करेगा। मैं दूसरी तीसरी बार बोल रहा हूं, आत्मबोध का अर्थ आत्मा का बोध नहीं होता। आत्मा का कुछ नहीं हो सकता, ना ज्ञान ना बोध। आत्मा में जी सकते हो, और आत्मा में जीने का अर्थ है अपने में जीना। और अपने में जीने का अर्थ ये नहीं है कि दूसरों से या दुनिया से कटे कटे रहना। दूसरों के भी साथ रहना, दुनिया के भी साथ रहना, पर किसी का गुलाम न बन जाना, ये है अपने में जीना। गुलाम न बन जाना का अर्थ ये नहीं है कि उनका मालिक बन जाना, न मालिक बन जाना न गुलाम बन जाना, एक स्वस्थ संबंध बस। आत्मबोध कब प्राप्त होता है? प्रश्न था। कभी नहीं प्राप्त होता। ज्ञान प्राप्त होता है, ज्ञान की प्राप्ति भी होती है, ज्ञान की विलुप्ति भी होती है। आत्मबोध की कोई प्राप्ति नहीं होती। जो आए जाए सो ज्ञान, जो आए जाए सो विचार, सो संसार। बोध ना आता है ना जाता है, उसकी क्या प्राप्ति? कुछ है ही नहीं, क्या से प्राप्त करोगे? खाली जगह प्राप्त की जाती है क्या? वस्तुएं प्राप्त की जाती हैं। बादल आते हैं, आकाश की निर्भरता थोड़े ही आती है। आते हैं बादल तो जाते भी हैं।
प्राप्त नहीं करना है, कोशिश भी मत करना प्राप्त करने की। बहुत घूम रहे हैं जिन्हें आत्मा प्राप्त करनी है, जिन्हें बोध प्राप्त करना है, जिन्हें आत्मबोध प्राप्त करना है। प्राप्त करना ही तो बीमारी है। इस प्रयास में मत लग जाना कि हासिल करना है। ज्ञान करो हासिल। इतनी किताबें हैं, विश्वविद्यालय हैं, पुस्तकालय हैं, दुनिया भर के तमाम अन्य साधन हैं, खूब ज्ञान प्राप्त करो, पर ज्ञान के मध्य में रहते हुए भी आत्मस्थ रहो, यही बोध है। ज्ञान तुम्हारी सहज निर्मलता पर धब्बा ना बन जाए, तुम्हारा एक आंतरिक सूनापन, भोलापन कायम रहे। ज्ञान कहीं तुम्हें बुद्धिमान होने का, चतुर चालाक होने का दंभ न दे दे, और अज्ञानता कहीं तुम्हें हीन भावना से न भर दे। यही बोध है। अबोध कौन है? अबोध वो है जो ज्ञानी है। ज्ञान रखो, ज्ञानी मत बन जाना। जो ज्ञानी हो गया वो अपने आप को बोध से च्युत कर लेता है। हमारी भाषा बड़ी उटपटांग है। हम भोलेपन के लिए अबोध शब्द का इस्तेमाल कर लेते हैं। हम कह देते हैं अबोध शिशु। गलत बात है। शिशु तो पूरे बोध में जीता है। तुम उसको कुछ खास कीमती कपड़े पहना दो, वो प्रफुल्लित नहीं हो जाएगा। तुम उसको किसी 5 सितारा होटल की रोटियां ला करके दे दोगे, उसे कोई विशेष आनंद नहीं आ जाएगा। उसे तो मिट्टी से खेलना है। उसके लिए तो गली का कुत्ता ही बड़े हर्ष की बात है, जाके उससे लिपट जाएगा। शिशु के लिए विचार, संसार और ज्ञान बहुत कम महत्व रखते हैं। वो तो पहले ही बोध में जी रहा है, बस कुछ शारीरिक वृत्तियां हैं, उनके अलावा तो वो सहज समाधि में है ही। उसको अबोध क्यों बोल रहे हो? उसको तो बोधवंत बोलो।
अबोध हम हैं, अबोध हम हैं क्योंकि हमने अपने आप को बोध से जुदा मान लिया है। अबोध वो जिसे ये ज्ञान हो जाए कि बोध हासिल करने की, प्राप्त करने की बात है, जैसा कि इस प्रश्न में इंगित है। जो कोई पूछने लग जाए कि बोध हासिल कैसे करना है, वो अबोध ही तो हुआ ना, क्योंकि हासिल करने का ख्याल ही तब आएगा जब पहले ये लगे कि गंवा दिया है। गंवा दिया बोध तो हो गया बोध। बोध हमारी सहजता है, बोध हमारा हृदय है। अबोध हुआ जा ही नहीं सकता। चमत्कारों में चमत्कार है कि मनुष्य अपने आप को अबोध मान लेता है, मनुष्य अपने आप को बोधहीन मान लेता है। जो कुछ भी जीवन में केंद्रीय है वो सहज है। आप यहां किसी मिशन पर नहीं आए हो कि कुछ बड़ी गहरी बात आपको हासिल करनी है। जीवन खेल है, खोज नहीं है। और ये दो बहुत अलग अलग दृष्टियां हैं, जीवन को खेल की तरह देखना और जीवन को खोज की तरह देखना। जो जीवन में खोज रहा है वो फिर आत्मा को भी खोजेगा, स्वयं को खोजेगा, सार को खोजेगा, बोध को खोजेगा। जो खेल रहा है वो अपनी खोज को ज्ञान तक सीमित रखेगा। वो कहेगा ज्ञान खोजा जा सकता है, ज्ञान खोजना लुका छिपी की तरह है, पोकेमॉन गो खोज लो। पर बोध खोजना ऐसा है जैसे प्रेमी को खोज रहे हो, वो साथ है, प्रेमी है तो साथ ही तो होगा, जो साथ ना हो प्रेमी ही नहीं। शिशु को अबोध ना कहें, उसके तो चरण स्पर्श करें। अंततः आपको भी अपना शिशुत्व ही हासिल करना है। यहाँ जो बहुत बड़े बड़े ज्ञानी हैं वो हैं अबोध, हम सब जैसे, किसी तीसरे की बात नहीं हो रही। बोलिए।